दोस्तों, अगर आप डीटीएच फिटिंग या सेटिंग का काम करते हैं तो सबसे पहले आपको ज़रूरत पड़ती है एक अच्छे डिजिटल सैटेलाइट डीबी मीटर की। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में आपको एक अच्छे डिजिटल satellite meter के बारे में बताऊंगा और साथ ही थोड़ा बहुत उसका इंटरफेस भी आपको बताऊंगा। काफ़ी सरल इंटरफेस रहेगा इसका। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिए, स्किप मत कीजिए। चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही एक लाइक कर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, अगर आप डीटीएच वगैरह फिट करते हैं या नहीं भी करते हैं तो आपके लिए ये वाली मशीन जो सॉलिड कंपनी ने बनाई है, solid S two S F सात सौ बीस करके इसका मॉडल नंबर आता है, सबसे बेस्ट क्वालिटी की यह मानी गई है। तो आप क्या करते हैं कि बहुत सारी मशीनों का रिव्यू देखते हैं, unboxing देखते हैं, तो गाइज हो सकता है वो मशीन और भी अच्छी हो, लेकिन मुझे इसकी परफॉर्मेंस इतनी बेस्ट लगी तो आपको बता नहीं सकता दोस्तों। यह मैं पिछले काफ़ी टाइम से इसको यूज़ कर रहा हूँ और इसको रिपेयर वगैरह मैं खुद ही कर लेता हूँ, क्योंकि इसमें ज़्यादा कुछ ख़राबी आती नहीं है। बैटरी की ख़राबी आ सकती है और ये कनेक्टर जो है अंदर से फैल जाता है, इसकी दिक्कत आ सकती है, स्विच की दिक्कत आ सकती है और ज़्यादा अगर वाटर डैमेज होता है तो हो सकता है वो बनने में दिक्कत करे, लेकिन हल्का फुल्का आप इसकी रिपेयरिंग खुद कर सकते हैं। बहुत सारी satellite meter आते हैं तो उनमें से ये मुझे बेस्ट लगा। तो दोस्तों, सबसे पहले तो मैं इसको आपको ऑन करके दिखाऊंगा और इसका इंटरफेस थोड़ा बहुत समझा दूंगा। तो सबसे पहले मैं बताता हूँ, इसको ऑन करने की जो स्विच है कुछ इस तरीके से नीचे दिया रहेगा, तो इसको ऑन कर लेंगे तो यहाँ पर solid S two S F सात सौ बीस करके इसका नाम आ जाएगा। अब इसका इंटरफेस हम देखेंगे। सबसे पहले यहाँ पर मेन मेन्यू आता है और ऊपर बैटरी बार आपको दिख जाएगा। थोड़ा सा आपको जूम करके दिखाऊं ताकि आपको समझने में और देखने में कोई दिक्कत ना हो। तो यहाँ पर सबसे ऊपर देखिए बैटरी बार आपको दिख जाएगा और यहाँ पर कुछ आपको मीनू में इसके कुछ फंक्शन दिख जाएंगे। तो सबसे पहला फाइंड का, हमने अगर नेटवर्क को सर्च करना होगा तो सबसे पहले फाइंड में हम क्लिक करेंगे। अब नीचे बटनों का थोड़ा इंटरफेस दिखा दूं, उसके पहले आपको बता दूं। तो यहाँ पर एक टॉर्च का है, जैसे अगर, अगर आप नाइट में डीटीएच की सेटिंग करते हैं तो आपके लिए यहाँ पर एक टॉर्च का ऑप्शन दिया रहेगा। इसको आप अगर आप क्लिक करते हैं तो पीछे एक टॉर्च यहाँ पर जल जाएगी। तो यहाँ पर इसको हम अभी ऑफ कर लेते हैं। अब यहाँ पर कुछ है, यहाँ पर एक पावर का इंडिकेटर है, जब आप ऑन करते हैं तो यहाँ इंडिकेटर ऑन हो जाता है। जब आप चार्ज लगाते हैं, यहाँ पर चार्जिंग का आपको दिया रहेगा पोर्ट, यहाँ पर चार्जिंग का पोर्ट है, बगल में है यूएसबी बैकअप का। अगर आपके पास यह software, सॉरी, अगर आपके पास यूएसबी है तो इस पर यूएसबी लगाइए और इस software का बैकअप ले लीजिए। अगर आपका यह कभी रीसेट करने की नौबत आ जाए तो यूएसबी से दोबारा इसमें software चढ़ा लीजिए। software बोले तो इसकी जो टीपी और फ्रिक्वेंसी है उससे रिलेटेड कोई भी आप कर सकते हैं बैकअप। तो अब बात करते हैं इसके स्विच की, ये इंटरफेस की। तो यहाँ पर है पावर का बटन, यहाँ पर है चार्जिंग का और यहाँ पर ट्वेंटी टू के का और यहाँ पर अट्ठारह वोल्ट का यह लॉक का, मतलब ये सिग्नल जब आप सेट करते हैं तो उस वक्त इनका रोल सबसे ज़्यादा रहता है। तो अभी है सिग्नल क्वालिटी की। अगर आपकी कभी डिस्प्ले ख़राब हो जाती है तो आप सिग्नल क्वालिटी आप यहीं से इस पर से देख सकते हैं। तो नॉर्मली डिस्प्ले ख़राब कम होती है तो वाटर डैमेज वगैरह होती है तो हो सकता है तब ख़राब हो। अब करते हैं इसके ये कंपास की बात। यहाँ पर एक कंपास दिया गया है, इसमें डायरेक्शन का आप इजीली देख सकते हैं, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ का यहाँ पर दिया गया है। तो अब बात आती है यहाँ पर बटन की। यह है मेनू बटन, ये है अप, ये है लेफ्ट, ये है राइट और ये है डाउन का, और ये है ओके का। अब मेनू से बाहर आने के लिए आपको एग्जिट दबाना पड़ेगा। तो अब सबसे पहले एंटर करते हैं हम मेनू पर। सबसे पहले ऑप्शन है फाइंड का। फाइंड में हम जाते हैं तो अगर हमें डीटीएच हमें सेट करना हो, इसमें सारी फ्रीक्वेंसी आपको मिल जाएंगी। आपको सारी इसमें फ्रीक्वेंसी, जैसे आप किसी भी कंपनी का आप डीटीएच एंटीना लगा रहे हो उसकी आपको फ्रीक्वेंसी इसमें मिल जाती है। तो इसमें ओके कर लेते हैं फाइंड पे। फाइंड पे आप देख सकते हैं यहाँ पर एयरटेल का मैंने ऑलरेडी सेट किया हुआ है। अब हमें चेंज करना है, सपोज हमने किसी और कंपनी का हमें लगाना है तो यहाँ पर हमें ऑलरेडी सभी लगभग इसमें सारे ट्रांसपोंडर हमें और जितने भी कंपनी की हमें यहाँ पर सेटअप मिल जाएगा। अभी हमें क्या करना है, दूसरी कंपनी का लगाना है। तो अभी करना क्या, हमने ये वाला स्विच सॉरी ये वाला बटन हमें दबाना है इस तरीके से। अब हमें बहुत सारे यहाँ पर मेनू पर बने आ गए। अगर आपके पास डायलॉग डी टी एच है तो ऊपर पे इसको क्लिक कर लीजिए, एयरटेल है इसमें, और Tata Sky, Videocon, Sun Direct, Big TV, D D Direct, और इसमें बहुत सारे। और इसके नेक्स्ट मेन्यू के लिए फिर यहाँ पर क्लिक करना होगा, Dish TV, N S S, Asian, और इस तरीके से कई सारे हैं जो बेसिकली हम यूज़ करते हैं एयरटेल, टाटा स्काई, वीडियोकॉन और डी डी डायरेक्ट का हम यूज़ करते हैं। तो इतने सारे आप इसमें हैं। और भी अदर अगर आपके पास हैं, अगर आपको अदर के भी लगाने हैं तो इसमें आप फ्रीक्वेंसी डाल सकते हैं। अभी कैसे डालनी है वे अभी मैं बता दूंगा। तो इतना तो आपने देख लिया। अभी करना क्या है, आपने ये सिलेक्ट कर लिया, जैसे मैंने सिलेक्ट लिया टाट वीडियोकॉन सेट सेलेक्ट कर लिया है। अब इसमें कुछ इस तरीके का बनाएगा। अब हमने यहाँ पर कनेक्ट करना है एक एल एन बी, एक वायर को, एक छोटी सी एक मीटर की वायर हमने बना लेनी है, उसमें से एल एन बी तक हमने पहुँचानी है। इसके लिए हमें लाइट की ज़रूरत नहीं पड़ती है, डायरेक्ट एल एन बी का कनेक्शन यहाँ तक आएगा। तो जैसे आप एल एन बी कनेक्ट करते हैं तो आपने फ्री डिस्क के बॉक्स में देखा होगा कुछ इस तरीके से बार बने आते हैं। तो ऊपर वाला बार जो है एल एन बी कनेक्टिविटी का होगा और नीचे वाला रहेगा क्वालिटी का। ये ऊपर सिग्नल स्ट्रेंथ और एक क्वालिटी। तो आप इसको आप देख सकते हैं यहाँ पर स्ट्रेंथ ओके आ गई। एल एन बी अगर सेट होगी तो पूरा यह भर जाएगा, अस्सी पिचासी नब्बे तक जितना भी उसका स्ट्रेंथ होगी वो आ जाएगा। फिर आपकी क्वालिटी क्या आई तो आप सर्च करेंगे तो आप एंटीना को इधर उधर मूव करेंगे, अप डाउन मूव करेंगे, आप डायरेक्शन देखकर मूव करेंगे तो उसके बाद यहाँ पर कुछ एक यहाँ पर भरने लगेगा और बीप आ जाएगा। जैसे हमारे नॉर्मली फ्री डिश के बॉक्स में होता है, हरे कलर का यहाँ पे आ जाएगा और बीप बज जाएगा। इसकी प्रैक्टिकली वीडियो में कुछ टाइम बाद आपको अपलोड करके दे दूंगा। तो फिलहाल अभी इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो इतना तो आपने सीख लिया इसमें सेटिंग कैसे करते हैं। अब आते हैं बैक पे। तो दोस्तों दूसरा ऑप्शन आता है स्पेक्ट्रम का, मतलब यहाँ पर आप स्पेक्ट्रम सेट कर सकते हैं और उसके हिसाब से आप सर्च कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर आप यूनिवर्सल, जो अगर यूनिवर्सल है तो यूनिवर्सल देख लीजिए, वहाँ पर इस तरीके से आप मेगाहर्ट्ज़ वगैरह देख सकते हैं। तो अब यहाँ पर पोलरिटी आप इसकी वर्टिकल या हॉरिजॉन्टल वगैरह देख सकते हैं। तो यहाँ पर बाईस के, इसमें बाईस के में अभी नहीं होगा तो यहाँ पर ऑफ है। तो इस तरीके से इसका स्पेक्ट्रम जो है, मतलब बारीकी से आप इसके स्पेक्ट्रम को एनालाइज कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखते हैं लिस्ट की बात आती है। लिस्ट यहाँ पर मैनुअल है, ऑटोमेटिक है। अगर आप मैनुअल को चेक करना चाहते हैं तो सैटेलाइट को सिलेक्ट कीजिए और स्टार्ट ऑटो चेक को आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसका जो है लिस्ट है जो ऑटोमेटिक और मैनुअल है, इस तरीके से आप लिस्ट को भी देख सकते हैं। अब बारी आती है सैटेलाइट की। सैटेलाइट की आप एक कोई भी सैटेलाइट को अगर ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर उसका नाम लिख लीजिए। सपोज आपने करना है एयरटेल का, तो यहाँ पर आप एयरटेल का नाम लिख लेंगे। तो यहाँ पर एयरटेल का और इसकी फ्रीक्वेंसी क्या है यहाँ पर सेट कर लेंगे। और बाईस के में अगर है तो येस कर कीजिए। और इसका जो भी है, जो इसका एक, इसके लिए आप, इसके लिए आपको यहाँ पर सेटिंग अपने मन से मत कीजिएगा। इसके लिए आपको एक गूगल में लिख लीजिएगा Airtel frequency, Airtel satellite frequency, और यहाँ पर इस तरीके से वहाँ पर बनाएगा गूगल में, तो वहाँ पर उसके हिसाब से यहाँ पर सेट कर लीजिए और यहाँ पर सेव कर लीजिए। अब इसको बैक करते हैं, तो इसको सेव नहीं करना है तो हमें हमें अभी इसको एग्जिट कर करना पड़ेगा। तो अभी इसको मॉडिफाई करना है किसी भी, जैसे हमारे पास जो ऑलरेडी सेव है एयरटेल, टाटा स्काई वगैरह वगैरह, उसको हमने हमने कुछ मॉडिफाई इसमें करना है तो इसमें मॉडिफाई में हम दबा सकते हैं। अभी किसी को डिलीट करना है तो हम डिलीट पे हम ओके कर लेंगे। अभी इसको कर देते हैं एग्जिट, ये आपने समझ लिया होगा। अब इस, इसमें जाते हैं टीपी, टीपी को ट्रांसपाउंडर भी बोलते हैं, इसको हम ओके करेंगे तो यहाँ पर ट्रांसपाउंडर हम यहाँ से ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर देख देख लीजिए ट्रांसपाउंडर कुछ इस तरीके से बना रहा है। यहाँ पर भी इसके लिए भी आपको गूगल में सर्च करना पड़ेगा ट्रांसपाउंडर, एयरटेल ट्रांसपाउंडर या कोई भी कंपनी का आप ट्रांसपाउंडर सर्च कीजिए और उसके हिसाब से यहाँ पर आप सेट कर लीजिए। अभी इसको से, सेव नहीं करना है, फिर मॉडिफाई ट्रांसपाउंडर यहाँ पे कर सकते हैं, डिलीट करने के लिए यहाँ पर कर सकते हैं। तो आपने ट्रांसपाउंडर और सैटेलाइट अभी सेव करना सीख लिया होगा। अब करते हैं इसके सेटअप की बात। तो सेटअप और हम ओके करेंगे। सबसे पहले इसकी बात करते हैं, इसकी जो लैंग्वेज है उसको सिलेक्ट करना है तो आप यहाँ से लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर इंग्लिश है तो यहाँ पर बहुत सारी लैंग्वेज है, आप इंग्लिश को ही रहने दीजिए। आई होप कि आप इंग्लिश वाले ही होंगे, तो हिंदी इसमें आपको नहीं मिलेगी।
इसमें यूएसबी डिस्क को ऑपरेट करना चाहते हैं तो यहाँ पर यूएसबी डिस्क पे जाइए और यहाँ पर यूएसबी लगाने के बाद क्या करेंगे आप, बैकअप डाटा, अगर डाटा का बैकअप लेना चाहते हैं तो इस पर सेलेक्ट कीजिए, अपडेट करना चाहते हैं तो यहाँ पर सेलेक्ट कीजिए। अब बैकअप लेने के लिए आपको खाली यूएसबी इसमें लगानी पड़ेगी, उसके बाद यहाँ पर बैकअप पे देना पड़ेगा और एक फोल्डर बना आपका यूएसबी में आ जाएगा। और उसी तरीके से अगर अपडेट करना है तो आपने एक यूएसबी में जिसमें आपका डाटा सेव है उसमें उसको लगा लीजिए, अपडेट में जाइए और वहाँ से सर्च करके इसको सेलेक्ट कर लेगा और अपडेट कर लेगा। अब बात करते हैं रीसेट की, तो आप जानते हैं रीसेट फैक्ट्री क्या होता है। अब इसको कैलकुलेट एंगल, किसी एंगल को आप कैलकुलेट करके आप लगाना चाहते हैं, जैसे कितने डिग्री पर है और कितना क्या है, तो इस तरीके से आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। मतलब कितने डिग्री ईस्ट पे है, कितने डिग्री नॉर्थ पे है, इस चीज़ की जानकारी आपको बेसिकली सबसे पहले सीखनी पड़ेगी। तो इसको सीखने के लिए आपके लिए एक वीडियो स्पेशली बना दूंगा, फिलहाल अभी बेसिक नॉलेज की है तो आप इसको ध्यानपूर्वक देखिएगा। तो अब आती है सेट कंपेंसेशन की। अब इसमें हम ओके करेंगे तो यहाँ पर इसका भी मुझे कुछ ज़्यादा नॉलेज है नहीं तो इसका नहीं बता पाऊँगा। तो यहाँ पर है select power unit, power unit को आप देख लीजिए, यहाँ पर पावर यूनिट को आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं, D B M, D B U B, तो इस तरीके से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसका भी मुझे कुछ जान, ज़्यादा जानकारी है नहीं, तो यह कोई चीज़ काम कम आती है काम में। तो फिलहाल जो इसका इंटरफेस और जो कलर वगैरह है उसका चेंज करना भी अब आप, आपको बता देता हूँ। चेंज द कलर करके है तो इसमें हम ओके करेंगे तो बैकग्राउंड का कलर हमने कलर नाइन रखा है। अभी देखिए इसको सिलेक्ट करने के लिए हम यहाँ पर जाएंगे और ओके कर लेंगे और यहाँ पर इस तरीके का यहाँ पे जो बटन है राइट का, इसको हम दबाते हैं तो कलर इस तरीके से बैकग्राउंड का हमारा चेंज हो रहा है। तो आप अपने हिसाब से कलर सेलेक्ट कर लीजिए और टेक्स्ट का कलर रखने के लिए आप इस तरीके से सेलेक्ट कर लीजिए। तो उस तरीके से जो कर्सर है, जो कर्सर अप डाउन हो रहा है उसका भी आप इस तरीके से कलर चेंज कर सकते हैं। बार का जो ये बार आपको बना रहा है उसका भी कलर चेंज कर सकते हैं। तो बहुत सारे इसमें अपने हिसाब से कलर को आप मैनुअल सेट कर सकते हैं। अब आती है अगले फंक्शन की बारी। अगला फंक्शन इसमें तो नॉर्मली इतने ही फंक्शन है, तो काफ़ी बेसिक ही है, इसको हम बेसिक तरीके से हम सीख सकते हैं। तो यहाँ पर आपके काम एक एक या दो फंक्शन आने वाले हैं। देखिए एक फाइंड वाला और दूसरा ये वाला टीपी वाला। यहाँ पर आप ट्रांसपोंडर ऐड कर सकते हैं अपने हिसाब से, गूगल से आप सर्च कर लीजिए, वहाँ से अगर नहीं आता है तो आप मुझे कमेंट कीजिए, आपको ट्रांसपोंडर में प्रोवाइड कर दूंगा। तो ये है सेटअप का। सेटअप के लिए आप आपको इस, एक इस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी यूएसबी डिस्क की, और आपको रीसेट टू फैक्ट्री की ज़रूरत पड़ सकती है। अगर आपको दोबारा से फैक्ट्री सेट करके दोबारा से इसमें इसको फैक्ट्री वर्जन चाहते हैं तो फिर से आप इसको कर लीजिए। और एक कुछ आपको ज़रूरत पड़ने वाली इसके कलर की, तो आप अपने हिसाब से कलर सेलेक्ट कर लीजिए। तो इतने सारे फंक्शन आप इसमें देख सकते हैं। तो फिलहाल इन दोनों फंक्शनों को आपको अच्छी तरह समझा दिया। तो आई होप कि आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आएगी। तो अगर आप मेरे साथ Instagram में जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दे दूंगा, आप जाके उसमें देख सकते हैं। आप मुझसे कोई भी सवाल पूछ सकते हैं, मुझसे कोई भी मैसेज कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपकी समस्या का वहाँ भी समाधान मैं कर लूँगा। तो दोस्तों आई होप कि आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आएगी। पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करके जाना न भूलिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।